Prof.dharmender Sharma जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि। गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। dev prabodhini ekadashi आज है। dev prabodhini ekadashi का व्रत और महत्व में क्या है, आज कुछ चीज़ें इस प्रकार की हम आपके संग चर्चा करने वाले हैं। एक चीज़ और हमारे सभी दर्शक ध्यान रखें, आज की रात्रि भगवान श्री विष्णु के भजन और कीर्तन की रात्रि है। इस मौके को हाथ से ना जाने दें। आइए आज का हम पंचांग पढ़ लेते हैं। 8-november-2019, दिन शुक्रवार, शुक्ल पक्ष, कार्तिक मास, संवत 2076, तिथि एकादशी, नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद, राहु काल 10:30 से 12 के बीच, दिशा शूल पश्चिम दिशा। अब हम आपके संग चर्चा करते हैं आज के इस माध्यम में का। 4 महीने के शयन के पश्चात भगवान जनार्दन, भगवान श्री हरि विष्णु जागते हैं और हर प्रांत में अपनी अपनी मान्यताओं के हिसाब से आज के दिन भगवान श्री नारायण की पूजा की जाती है। हालांकि देवता कभी सोते नहीं हैं, अगर देव ही सो जाएंगे तो क्या होगा, प्रलय हो जाएगी। लेकिन देवताओं की अपनी कुछ इच्छाएं हैं, देवताओं की लीलाएं हैं, तो वो अपने अपने हिसाब से अपनी लीलाओं को करते हैं। दुर्गा सप्तशती जिन्होंने पढ़ी हो, तो जिस समय भगवान विष्णु के कान के मैल से उत्पन्न दो असुर ब्रह्मा जी को मारने के लिए उद्यत कर रहे थे, उस वक्त भगवान श्री विष्णु की नाभि से निकले कमल मंडल में विराजमान भगवान ब्रह्मा घबरा उठे और उन्होंने उन्होंने जनार्दन की स्तुति की, जनार्दन को जगाने का प्रयास किया, लेकिन जब देखा कि कार्य नहीं बनेगा तब उन्होंने माँ भगवती की स्तुति की और भगवती से प्रार्थना की कि हे माँ, आप अपनी माया से भगवान श्री विष्णु को जगाइए। आपने सुना हो दुर्गा सप्तशती में, तो उस वक्त में भी जनार्दन शयन में थे। तब जनार्दन जागे और पाँच हजार वर्षों तक उन्होंने उन राक्षसों से बाहु युद्ध किया। अब देखिए पाँच हजार साल, कहना इजी है, कहना इजी है, पाँच साल बिताना भी बड़ा मुश्किल हो जाता, और वो भी रणांगण क्षेत्र में, युद्ध क्षेत्र में, कितनी बड़ी बात। खैर, ऐसे ही जब वहाँ पर जनार्दन सुप्त अवस्था में चले जाते हैं तो ऐसे ही ये कह लीजिएगा चार महीने बरसात के मौसम से लेकर के अब तक के एकादशी तक ये भगवान श्री विष्णु हरि नारायण सुप्त अवस्था में होते हैं और आज की रात्रि इन्हें जगाया जाता है। आज पूरे दिन एकादशी का व्रत रखा जाता है। भगवान श्री हरि हरि के विभिन्न प्रकार के स्तोत्र, गजेंद्र मोक्ष, विष्णु सहस्त्रनाम, पीला तिलक, पीले वस्त्र आज के दिन धारण किए जाते हैं। राजस्थान, उत्तर प्रदेश और बहुत सारे ऐसे प्रांत हैं जिनमें रात्रि में महिलाएं दीप जलाती हैं। खड़िया मिट्टी से, गेरू से भगवान की भित्ति चित्र भित्ति के ऊपर या नीचे फर्श के ऊपर भगवान श्री विष्णु हरि के नाना भांति के अच्छे सुंदर सुंदर चित्र बनाए जाते हैं। दिया जला करके उसके ऊपर छाज छलनी आदि ढकी जाती है और सिंघाड़ा, मूंगफली और आपका शकरकंदी जो ऋतु फल होते हैं उन सब का भगवान विष्णु को भोग लगता है और मंगल गीत गाए जाते हैं। और आप सबसे इतना कुछ ना हो सके तो आप अपने हिसाब से श्री विष्णु के सामने उठो देवा, बैठो देवा, उठो देवा, बैठो देवा, पांच बार भगवान श्री विष्णु के नाम से ज़रूर रात्रि के समय, शाम के समय कर लीजिए आप, संध्या समय जिस समय सूर्यास्त हो जाते हैं। और आज जो व्रत रखना चाहें एकादशी का व्रत रखें, पीला तिलक मस्तक पर जरूर लगावें। आज के दिन विष्णु सहस्रनाम या ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः इस मंत्र का जाप जरूर करें। आज के दिन गजेंद्र मोक्ष पढ़ना, विष्णु सहस्रनाम सुनना या पढ़ना बहुत अच्छा रहता है। आज की रात्रि में जो विष्णु संप्रदाय से हैं, जो विष्णु भक्त हैं, आज की रात्रि में विष्णु जी के नाम से जागरण करना भी अति उत्तम माना जाता है। शाम के समय एक दीप जला लें। आम पूजा जो करते हैं वो तो करें करें, एक छोटा सा दीप जलावें और यदि बड़ी छलनी हो तो उस वो ढकी जाती है, यदि छलनी ना हो तो एक कोने में ही एक दीप जला लें और कोई भी आप आकृति जैसे रंगोली बनाते हैं, ऐसी कोई रंगोली बना लें। रंगोली ना बने तो कोई बात नहीं है, बाकी जो जो बहुत पहले से इन सब चीज़ों को करते आ रहे हैं अपनी मान्यताओं के हिसाब से वो ज़रूर करें। और एक छोटा सा दीप जलाकर भगवान विष्णु के नाम से सिंघाड़ा, शकरकंदी, ऋतुफल कोई भी ज़रूर हो तो उसको रख कर के और भगवान श्री विष्णु को का ध्यान करके बस एक ही चीज़ बोलें, उठो देवा बैठो देवा, यानी कि उठिए भी और बैठिए भी। यानी कि जब एक सोया हुआ व्यक्ति होता है तो हम कहते नहीं उठो चलो बैठो, लेकिन वो हम अपने बच्चे को ऐसा कह सकते हैं, लेकिन भगवान से तो हम भाई निवेदन करेंगे, है ना। तो भगवान से हम निवेदन करें कि उठो देवा बैठो देवा। इससे क्या होता है, हालांकि सृष्टि में जो चीज़ें सुचारू रूप से चल रही हैं वो चलती रहती हैं, लेकिन हमारे शास्त्रों में हमारे ऋषियों ने जो लिखा है हमें वो मानना चाहिए। हर धर्म से जुड़ा व्यक्ति अपने अपने धर्म को बहुत मानता है, है ना। हर व्यक्ति अपने धर्म को मानता है। हिंदू धर्म में ही कई बार कुतर्क वितर्क तर्क ज़्यादा आ जाते हैं, लेकिन जिसको अच्छा लगे वो मान लें और बाकी अपनी अपनी समझ है। तो आप उठो देवा बैठो देवा 5 बार ज़रूर बोलें और उसके बाद विष्णु जी के नाम से आ, आप कोई भी विष्णु मंत्र ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः या विष्णु सहस्रनाम या विष्णु जी के 108 नाम या कोई भी विष्णु आरती आदि आप ज़रूर करिएगा। आसपास कोई हरि नारायण मंदिर हो, लक्ष्मी नारायण मंदिर हो, वहाँ पर भी जाकर भी धूप दीप फल फूल आदि आप लोग अर्पण कर सकते हैं। घर में दादी, घर में नानी, घर में बुआएं, घर में बुज़ुर्ग महिलाएं आज के दिन क्या मंगल गीत गाती हैं। हमें अपनी माता याद आती है, अब संसार में नहीं है, लेकिन हम हम जब छोटे से थे हम देखते होते थे एक छोटा सा दिया जला करके कोने में चौक पूर कर पूर करके खड़िया मिट्टी से सिंदूर गेरू आदि लगा करके वो नाना सुंदर सुंदर चित्र बना करके दिया जला करके ऊपर लोहे की एक छलनी हुआ करती थी। पहले तो लोग घर में ही हम लोग सब गेहूं वगैरह साफ करके चक्की में जा कर के उसको पिसवाया करते थे गेहूं को। अब तो सब कुछ पैकिंग सिस्टम है, खैर। तो वो अपना रख के सिंगाड़े उबाल करके और वैसे भी सिंगाड़े शकरकंदी उबाल करके बड़े सुंदर सुंदर भजन और गीत जो वो गाया करती थी, हम लोग देखते रहते थे। जैसे जैसे बड़े हुए तो जुड़ते गए और आज उन्हीं की शिक्षा है जो कहीं ना कहीं से मैं आप लोगों तक भी पहुंचाता हूँ। है वो जहाँ भी हैं, जिस लोक में भी हैं, आशीर्वाद दें। हम ऐसे ही आप लोगों को समझाते रहें। तो आप ऐसे मंगल गीत जरूर गाएं जिन्हें कोई मंगल गीत आता है। अब जैसे मंत्रों में भी मंगल मंत्र होते हैं, मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वजो होते हैं ना, मंत्रों में भी दैवीय मंत्र होते हैं, मंगल मंगल मंत्र होते हैं। मंगलाय तनो हरि, आपने सुने होंगे नाना भांति के मंत्र। ओम सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते।
मंगल गान, मंगल गान। कई कई ऐसे परिवार हैं जिसमें सदियां बीत जाती हैं, मंगल आयोजन नहीं होते, बच्चों की शादी नहीं होती, भवन नहीं बनते, बच्चों का आगे विकास नहीं होता, अपने घर में कहीं धन समृद्धि की बेला नहीं होती, किसानों की फसल अच्छी नहीं होती, वृक्षों पे फल नहीं आते और घर में बंधे हुए पशु दूध से दूर हो जाते हैं। बहुत ऐसे घर हैं, बहुत ऐसे घर हैं, पशु भी हैं, खेत भी हैं, लेकिन खुशहाली नहीं है। बहुत ऐसे परिवार हैं, जॉब है, नौकरी है, सब कुछ है, परिवार है, बच्चे हैं, लेकिन क्या है, सन्नाटा है, रूखापन है, एकता नहीं है, प्रेम नहीं है, कोई किसी की बात सुन के राजी नहीं है। तो जब तक हमारे घट में प्राण है, आपके अंदर प्राण है, जितना आपसे बने आप करिए। कोई उपहास करे करने दीजिए। अपने शास्त्रों की बातों को मानिए, अपने बुजुर्गों की बातों को मानिए। आप नहीं मानेंगे तो आने वाली आपकी जनरेशन क्या सीखेगी। आज मेरी माता वो दीप ना जलाती, मैं बचपन से छोटपन से उसको ना देखता, तो मेरे अंदर शायद ये संस्कार, ये बीज रोपण मेरे अंदर ना होता, है ना। हम ऋषियों की आज वाणी सुनते हैं, उनके घर में भी ऐसा रहा होगा। वेद व्यास जी को देखिए, क्या उन्होंने कलम चलाई है, कैसे पुराण लिखे, कैसे उन्होंने शास्त्र लिखे, क्या बात है वेद व्यास जी की। और गणेश जी जैसे उनसे कह रहे हो महाभारत लिखने के लिए कि तुम अगर जहाँ रुके तो मेरी कलम रुक जाएगी। लाख श्लोक लिखना, लाख दोहों को लिखना, बिना बिना थमे बताते रहना, मजाक नहीं है ये, मजाक नहीं है। तो भाई आप अपने अपने बुजुर्गों की बातों को माना करें। जो भी हमारे ऋषियों ने हमसे कहा है, थोड़ा ना सही, लिटिल बिट, कुछ ना कुछ उसको अपने जीवन में आत्मसात ज़रूर करें। बाकी मैं ब्राह्मण हूँ, ब्राह्मण का बच्चा हूँ और आप सबसे जुड़ा हूँ। मेरे परिवार का आप अंग हैं। दस लाख से ज़्यादा की संख्या में आप मुझसे जुड़े हैं। तो जो मान लेगा अच्छी बात है, मेरा फ़र्ज़ है आपको रोज़ जगाना और आपको रोज़ समझाना। तो आज हम भगवान श्री हरि की पूजा करें और भगवान श्री विष्णु से विशेष प्रकार के हमें आशीर्वाद प्रदान हो और भगवान जागे तो हमारे घर में भी मंगल जागे, हमारे घर में भी सुख सौभाग्य जागे। भगवान को जगाने का अर्थ ये नहीं है कि वो आंखें मलते हुए उठेंगे आपके घर में। आपके घर में सुख सौभाग्य जागेगा, आपके घर में छाई सुस्ती जाग जाएगी, आपके घर में आपकी बेलें आपको फल देने लगेंगी, आपके घर में पानी शुद्ध हो जाएगा, आपके घर में पशु दूध देने लगेंगे, जाग जाएंगे गैया के थन। तो आप ऐसी प्रार्थना करें कि मेरा रोम रोम जाग जाए। इसलिए भगवान विष्णु को जगाया जाता है। और बहुत सारी ऐसी बातें, खैर टॉपिक लंबा हो जाता।
ध्यान रखता हूँ, लेकिन फिर भी टॉपिक लंबा हो जाता। आइए समय हो चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं भगवान श्री नारायण के ही रूप भगवान श्री कृष्ण से, भगवान श्री कान्हा से। ओम शांताकारम भुजगशयनम पद्मनाभम सुरेशम, भगवान श्री विष्णु की स्तुति करते हैं भगवान श्री कृष्ण के ही रूप में।
ॐ करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें भगवान श्री हरि विष्णु, भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री राम का कि हे प्रभु आप ऐसा आशीर्वाद दें कि हमारा रोम रोम आपके आशीर्वाद से पुलकित हो जाए। ओम बोलते हुए अपने नेत्रों को खोलें, सामान्य हो जाए। देखो दर्शकों, जो हमारे नए दर्शक हैं, प्रतिदिन ये ध्यान साधना आती है और जब हम इसमें कवच बनाते हैं तो हम यहाँ से गुप्त मंत्र पढ़ते हैं, उसका एक विशेष आपको लाभ जीवन में मिलेगा। इस ध्यान साधना से 41 दिन जरूर हर व्यक्ति जुड़ने का प्रयास करे। सुबह 7 बजे प्रतिदिन कार्यक्रम आता है, सुबह ना जुड़ सकें तो किसी भी समय, किसी भी समय शाम तक आप जुड़ने का प्रयास करें, रात तक जुड़ने का प्रयास करें। जल रखते रख सकते हो तो ध्यान साधना के बीच में थोड़ा जल रख लें, बाद में उस जल के घर में छींटे दे दिया करें, पीने के लिए भी सबको दे सकते हैं। इससे बहुत अच्छा आपका लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। दूसरी बात, शुद्ध समय है, अब शादी, उत्सव, मंगल चीज़ें प्रारंभ हो जाएंगी, क्योंकि विवाह आदि हिंदू शास्त्र में जिस वक्त में देव सोते हैं तब नहीं होते हैं, हिंदू शास्त्र के हिसाब से। हम तो अपने शास्त्र की बात करेंगे ना। अब आज से ये मान लीजिएगा कि देव जाग गए हैं और अब हमारे यहाँ विवाह, शादी, नीप, बहुत सारी चीज़ें जो हैं रुकी हुई थी वो प्रारंभ हो जाती हैं। चलते चलते सभी को आज के इस विशेष पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय मां इंद्राक्षी।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है। मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु, माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।